Hello friends, welcome to my channel AM Study आज हम इस वीडियो में जानेंगे 857 इश्वी की महान करांती के बारे में क्योंकि हम में से कई लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें इसके बारे में जानकारी नहीं होगी जानने के लिए वीडियो में अंतितक बने रहें अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज एक छोटा सा लाइक जरूर करिएगा चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानने की कोशिश करते हैं अंग्रेजों ने भारत में इस इंडिया कमटिंग की इस थापना 1600 इश्वी में की थी 1608 में सुरत के बंदरगापर प्रिटीश जहाज ने पहली बार कदम रखा मुगल समराथ नुरुद्दीन सलीम जहांगीर से वानिच्य संधी की उस संधी में समराथ ने अपने महल के बदले अंग्रेजों से दुरलब वस्तुओं और अलग-अलग तरहा के समुद्री मोतियों की मांग की थी धीरे-धीरे अंग्रेजों ने कुटनितिक बुद्धी के जरिये भारत के पूरे व्यापार पर अपना कबजा जमा लिया 1750 इश्वी में भारत की राजनीती में हस्तशेप करना शुरू कर दिया 1757 इश्वी प्लासी के युद्ध के बाद East India Company ने भारत में अपना शार्षन स्थापित करना शुरू कर दिया 1856 में अंग्रेजों ने पुरानी बंदूग ब्राउन बैस के स्थान पर राइफल का प्रयोग करने का फैसला किया राइफल के लिए जो कार्टूस बनाए गए उन्हें राइफल में भढ़ने से पहले मूँ से खोलना पड़ता था राइफल में लगने वाली कार्टूस में गाय और सुवर की चर्बी का प्रयोग करते थे यही गाय और सुवर की चर्बी वाला कार्टूस 1857 की क्रांती का प्रमुक कारण बना 29 माच 5857 इश्वी को मंगल पांडे नामक एक सैनिक को राइफल में कार्टूस को भढ़ने के लिए मूँ से खोलने को कहा गया मंगल पांडे ने कार्टूस को मूँ से खोलने से इस पस्ट मना कर दिया इसके फल स्वरूप मंगल पांडे को गिरफ तार कर लिया गया 8 अप्रेल 857 को उन्हें फांसी दे दी गई इसी कारण से 857 की क्रांती हुई 10 अप्रेल 857 के दिन मेरट की पैदल टुकडी से 857 की क्रांती की शुरुवात हुई 857 में मेरट की भारतिय सेना ने बगावत कर दी विद्रोह की योजना खूफिया ढंग से बहुत अच्छी दना बनाई गई थी लेकिन नियत समय से पहले विस्वोट होने से योजना बिगड गई यह केवल सैनिक विद्रोह से कहीं अधिक था इसका प्रचार प्रसार बड़ी तेजी से हुआ इसने जन आंदोलन और भारतिय स्वाधिन्ता की लड़ाई का रूप ले लिया जन आंदोलन के रूप में हैं दिल्ली संयुक्त प्रांत मत्य भारत के कुछ भागों और बिहार तक सिमी था मूलत है या सामन्तिय विस्वोट था इसमें सबसे तेजस्वी थे तात्या टोपे जिन्होंने कई महीनों तक अंग्रेजों को परिशान किया इसके अलावा एक और विशश नाम जिसे आज भी हम शदा पूर्वक इसमरण करते हैं जहां से ये रानी लक्ष्मी भाई का है जो 20 वर्ष की आयू में लटते लटते मारी गई अंग्रेज जनरल जिससे रानी लक्ष्मी भाई का मुकाबला ताहीरोस ने लक्ष्मी भाई की वीड़ता से प्रभावित होकर कहा था कि क्रांतिकारियों में वहागेली मर्द थी, सर्वोत्तम और सबसे बहादु क्रांतिकारी थी यहां भारत का प्रथम सतंदर्ता संगराम था जिसे हम 1857 इश्वी की महान क्रांति के नाम से जानते हैं 1857 के विद्रोह के बाद इस इंडिया कंपनी की भारत से विदाई हो गई उसके बाद ब्रेटीश क्राउन का भारत पर सिधा नियांतरन हो गया था जिसे हम ब्रेटीश राज़्ट के नाम से भी जानते हैं सो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में तो इतना ही था वीडियो में अंतक बने रहने के लिए थांक्यू सो मच वीडियो पसंद आई तो लाइक जरू करिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के शाष शेयर करिएगा फ्रेंड्स आपको 1857 की क्रांती के बारे में पहले से पता था या नहीं कमेंट कोई के जुरूर बताईए ऐसी और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और थैंक्स पर वाचिंग